नमस्कार साथियों, जो साथी IPO EXAM 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों उन लोगों की खुशखबरी है उन साथियों के लिए कि 2023 में IPO EXAM के लिए NOTIFICATION आ गया है। तो दोस्तों पूरे NOTIFICATION में क्या है, कौन सा syllabus रहेगा, कितनी तारीख को एग्ज़ाम कंडक्ट होना है, कितनी ऑनलाइन डेट है, तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ साझा करूंगा। दोस्तों मैं Ravindra Gehlot tips to learn latest में आप सभी का स्वागत करता हूं। और साथ में दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको अभी से सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन भी दबा दे ताकि हर आने वाले वीडियो के अपडेट आप तक टाइम टू टाइम पहुंचे। नमस्कार दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करता हूं। तो दोस्तों देखिए, ये आपके सामने 10 जनवरी 2023 यानी आज का जो ministry of department of post से लेटर आया वो है। इसके अंदर जो लिमिटेड एलडीसी जो एग्ज़ाम है for the cadre of inspector of post departmental quota, तो उसमें 2022 और 2023 के लिए जो शेड्यूल है वो 25 और 26 जन फरवरी 2023 को बताया गया है। तो दोस्तों इसके लिए क्या-क्या है, ये एग्ज़ाम है जो 25 और 26 फरवरी 2023 को होना है। इसके अंदर एग्ज़ाम के अंदर कितनी जो ऑनलाइन फाइल करने का तरीका क्या है, दूसरी बात अप्लाई कैसे करें, कौन एलिजिबल है कौन नहीं है, और जो क्या syllabus है, एग्ज़ाम की तारीख कितनी रहेगी, कौन सा एग्ज़ाम रहेगा, तो पूरा मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे साझा करूंगा। तो दोस्तों NOTIFICATION है, इसमें दोस्तों सबसे पहले जो 25 फरवरी 2023 को यानी शनिवार को पेपर फर्स्ट और 25 फरवरी को ही पेपर सेकंड होने हैं सुबह 10 से 1 बजे तक, और दूसरा है दस से पाँच, दो से पाँच सॉरी। इसी तरह 26 फरवरी को यानी संडे को भी यही 10 से 1 और 2 से 5 पेपर होना है। इसके अंदर जो भी अप्लीकेबल और जो विलिंग कैंडिडेट हैं वो जो C C P, trip C C C C P T dot G O V application उसमें ऑनलाइन जो एनेक्सर वन है उसको ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। <coughs> दोस्तों ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है वो 16 जनवरी 2000 से एक तेईस से सॉरी स्टार्ट हो जाएगा 9 बजे से, और लास्ट डेट है जो सबमिट करने की वो है दोस्तों 30 जनवरी 2023 को साय साढ़े पाँच बजे तक। अब दोस्तों जो वेरिफिकेशन है वो ऑनलाइन आप जो भी पैरामीटर पूरे करोगे उसी हिसाब से मिल जाएगी आपको। करेक्शन किसी तरह का अगर करेक्शन है तो वो दोस्तों 3 फरवरी 2023 तक सुबह 9 बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक आप कर सकते हो, वो 6 तारीख रहेगी, ठीक है, और 3 से 6। और जो वेरिफिकेशन ये इस तरह से आपको बताया गया, डेट जो एग्ज़ाम बताई थी मैंने 25-26 जनवरी। अब दोस्तों बात आती है कि एग्ज़ाम का syllabus क्या रहेगा। तो दोस्तों दूसरी बात उससे पहले ये है कि एलिजिबल कौन है। तो दोस्तों जो H S G second level 6 के जो सारे एम्प्लॉई है वो इसमें रेगुलर सर्विस होनी चाहिए उनकी।
पोस्टल असिस्टेंट और सोशल वो एलिजिबल है, जिसकी भी एच एस जी सेकंड में हो गई। पोस्ट मास्टर ग्रेड सेकंड है, जो लेवल सिक्स में आते हैं, वो भी उनकी रेगुलर सर्विस है तो वो एलिजिबल है। जो भी स्टेनोग्राफर है ग्रेड फ़र्स्ट के लेवल सिक्स में, वो भी एलिजिबल है। जो है L S G post master, जो L S G S P M है लेवल फाइव में, वो ऑल ऑफ़िस रेगुलर है, उनकी भी वो एलिजिबल है। और जो पी एम ग्रेड फ़र्स्ट है, वो भी लेवल फ़र्स्ट में है तो वो भी उनकी एलिजिबल है। तो आगे इसमें आती है पोस्टल जो असिस्टेंट है या सॉर्टिंग असिस्टेंट है, वो इसमें एलिजिबल है लेवल फोर के। और जो स्टेनोग्राफर सेकंड ग्रेड लेवल वो आ ठीक है। अब बात आई दोस्तों कि जो 2022 और 23 का इन्होंने एलिजिबिलिटी कंडीशन ये लगा दी है, एक एक दो हज़ार बाईस, जो 2022 के लिए अप्लाई करेगा वो तो एक एक दो हज़ार बाईस को उसकी सर्विस क्वालिफाई होनी चाहिए, और जो तेईस के लिए करेगा उसको तेईस की। अब दोस्तों सिलेबस और पैटर्न मुख्य मुद्दा है। एलिजिबिलिटी तो हमें लगभग ध्यान ही है सभी को, लेकिन सिलेबस और पैटर्न क्या है तो दोस्तों वो वही है जो छः अप्रैल 2021 को जो डिपार्टमेंट ने इंडिया पोस्ट के जो एम्प्लॉय कॉर्नर के ऊपर जो डाला हुआ है, यानी पहले वाला जो पिछली बार भी आया था वही सेम सिलेबस रहेगा। तो इसमें सिलेबस में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं है। तो दोस्तों उसी सिलेबस के साथ अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो उसी सिलेबस को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ध्यान नहीं है तो मैं आपको सिलेबस अवेलेबल करवा दूंगा वीडियो के माध्यम से या किसी तरह का पीडीएफ लिंक। तो दोस्तों अब बात आई कि जो एग्ज़ाम का जो शेड्यूल आपको बता ही दिया मैंने, और तैयारी किस तरह से करें। तो दोस्तों ये तो ऐसा चीज़ है कि मतलब आप अगर किसी तरीके से ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस लगा रहे हैं या घर पे बैठ के सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो दोस्तों अच्छी बात है। नहीं तो जो भी मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे बताना चाहता हूँ कि मैं इस चैनल के माध्यम से जो भी सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी पैटर्न है, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है किसी तरह के, या जो भी किसी चीज़ को बताना है आपको, सार बताना है या विस्तार से बताना है, तो दोस्तों मैं इस चैनल के माध्यम से आपको मैं बताता रहूँगा। जो भी सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी दिया हुआ इन्होंने, मैं आपसे बिल्कुल साझा करूँगा। तो अगर आप चाहते हो कि मैं जो भी सिलेबस के अकॉर्डिंग कुछ है वो आपके सामने वीडियो के माध्यम से लेके आऊँ, जिससे आपको आसानी हो, कुछ समझ में आए, तो दोस्तों मैं बिल्कुल तैयार हूँ। इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा, साथ में बेल आइकन भी दबाना पड़ेगा, ताकि आपको पता लग जाए कि भाई ये NOTIFICATION आया है, मैंने कब वीडियो डाला है, कौन सी चीज़ पे, तो ये आपको पता लग जाए। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, और अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, नई चीज़ के साथ फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।